कंगारू ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासी मार्सुपियल स्तनधारी हैं। वे अपनी विशिष्ट उछलकूद की गति, शक्तिशाली पिछले पैरों और लंबी पूंछ के लिए जाने जाते हैं। कंगारू मैक्रोपोडिडे परिवार से संबंधित है, जिसका अर्थ है बड़े पैर, जो उनके बड़े पिछले पैरों को संदर्भित करता है। डॉट कंगारुओं के बारे में कुछ प्रमुख विशेषताएं और तथ्य यहाँ दिए गए हैं। आकार और दिखावट। कंगारू विभिन्न प्रजातियों और आकारों में आते हैं, लेकिन आमतौर पर उनकी पहचान उनके मांसल पिछले पैरों, संतुलन के लिए इस्तेमाल की जाने वाली मजबूत पूंछ और छोटे अग्र अंगों से होती है। उनके बड़े, नुकीले कान और थूथन जैसा चेहरा होता है। प्रजाति के आधार पर वयस्क कंगारुओं का आकार लगभग तीन फीट से लेकर छह फीट से अधिक लंबा हो सकता है। छलांग लगाना। कंगारू अपनी छलांग लगाने की गति के लिए प्रसिद्ध हैं, जो उनकी गति का प्राथमिक साधन है। वे छलांग लगाने के लिए अपने शक्तिशाली पिछले पैरों का उपयोग करके लंबी दूरी तेजी से तय कर सकते हैं। कंगारू एकमात्र बड़े जानवर हैं जो अपनी यात्रा के प्राथमिक साधन के रूप में छलांग का उपयोग करते हैं। मार्सुपियल थैली। मादा कंगारुओं के पास एक थैली होती है जिसमें वे अपने बच्चों, जिन्हें जॉय कहा जाता है, को रखती है और उनका पालन पोषण करती है। जन्म देने के बाद छोटे अविकसित जॉय मां की थैली में रेंगते हैं, जहां वे बढ़ते और विकसित होते रहते हैं। डॉट शाकाहारी आहार। कंगारू शाकाहारी है। मुख्य रूप से घास और अन्य वनस्पतियों को चरते हैं। उनका आहार प्रजातियों और उनके निवास स्थान के आधार पर भिन्न होता है। कंगारू अपने द्वारा खाए जाने वाले पौधों से नमी प्राप्त करने के लिए अच्छी तरह से अनुकूलित होते हैं, जो ऑस्ट्रेलिया के अक्सर शुष्क क्षेत्रों में आवश्यक है। सामाजिक व्यवहार। कंगारू आमतौर पर सामाजिक प्राणी हैं और समूह बना सकते हैं, जिन्हें भीड़ या सेना के रूप में जाना जाता है। ये समूह कुछ व्यक्तियों से लेकर कई दर्जन तक हो सकते हैं। इन समूहों के भीतर सामाजिक पदानुक्रम मौजूद है और प्रमुख व्यक्ति अक्सर सबसे बड़े और सबसे शक्तिशाली पुरुष होते हैं। प्रजनन। कंगारुओं की गर्भधारण अवधि उनके आकार के स्तनधारियों की तुलना में अपेक्षाकृत कम होती है, आमतौर पर लगभग 30 से 40 दिन। जन्म के बाद अविकसित जॉय मां की थैली में।